दोस्तों आज हमारे पास है बहुत स्पेशल गाड़ियाँ। फिलहाल आप जो देख रहे हैं ये गाड़ी है फोर बाई टू Thar जो रिसेंटली लॉन्च हुई है, और वहाँ देख रहे हैं four by four same Thar. और यहाँ पर मैं आपको इनका प्राइस, कंपैरिजन, इंजन और क्या-क्या बदलाव हुए हैं गाड़ी के अंदर वो बताने वाला हूँ। तो बड़ी प्यारी सी कंपैरिजन वीडियो रहेगी, एक एक करके शुरू करते हैं। फिलहाल गाड़ी के प्राइस की बात करें तो फोर बाई टू आपको नौ लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से शुरू हो जाती है एक्स शोरूम, और ये गाड़ी फोर बाई फोर आपको चौदह लाख बीस हज़ार रुपये की पड़ती है। तो दोनों गाड़ियों में तकरीबन न तकरीबन मैं कहूँ तो चार लाख उन्नीस हज़ार रुपये का डिफरेंस जो है ये पड़ जाता है। फिलहाल ये जो वेरिएंट है ये आप देख रहे हैं इसका एल एक्स वेरिएंट, तो शुरुआत एल एक्स वेरिएंट से करते हैं। Four by two L X variant के अंदर आपको 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर इनलाइन इंजन मिलता है जो D one one seven C R D है, जो इंजन आपको एक सौ सत्रह बी एच पी पावर और तीन सौ एन एम का टॉर्क जनरेट करके देता है। रियर व्हील ड्राइव है तो यहाँ पर आपको फ्रंट एक्सल नहीं मिलता है, और दोनों ही गाड़ियाँ वैसे टर्बो चार्ज है तो यहाँ पर ये गाड़ी आपको फिलहाल टर्बो चार्ज डीजल के अंदर ही मिल जाती है। वहीं अगर हम बात कर लेते हैं same L X hard top four by four variant की, तो यहाँ पर आपको 2.2 का फोर सिलेंडर एम हॉक इंजन मिलता है। ये इंजन आपको एक सौ तीस बी एच पी पावर तीन सौ एन एम का टॉर्क जनरेट करता है। फोर बाई फोर होने के कारण इस गाड़ी में आपको फ्रंट एक्सल भी मिल जाते हैं, जिसकी वजह से चारों टायर्स के अंदर समान रूप से पावर जनरेशन होती है। अब दोनों गाड़ियों के अंदर भाई साहब अंतर क्या है? भाई अंतर सबसे बड़ा तो अंतर आ जाता है प्राइस का और फोर बाई फोर का। तो पहले मैं प्राइस बता देता हूँ। फिलहाल एक्सेल हार्ड टॉप वेरिएंट की ये तेरह लाख पैंतीस हज़ार रुपये ऑन रोड में आपके घर आके खड़ी हो जाती है, इंश्योरेंस वगैरह सब कुछ मिला के। वहीं अगर मैं बात कर लेता हूँ L X hard top four by four variant की, तो भाई वो पड़ती है अट्ठारह लाख अट्ठारह हज़ार रुपये ऑन रोड प्राइस आपके घर में आके खड़ी हो जाती है। तो कहाँ तेरह लाख पैंतीस हज़ार रुपये, कहाँ अट्ठारह लाख अट्ठारह हज़ार रुपये। तो भैया मेजर डिफरेंस तो यहाँ पर सबसे बड़ा प्राइस का आ चुका है। फिलहाल पावर की तो अंतर है ही, थोड़ा बहुत तो हल्का फुल्का पावर का अंतर है। रियर व्हील ड्राइव तो गाड़ी फिर भी बेहतर ही होती है, बट टोर मारने के लिए आपको फोर बाई टू जो है वो ले सकते हैं, लेकिन एक्सट्रीम आपको कंडीशंस में जाना है तो भाई four four, four by four आपको जाना पड़ेगा। अब देखो यहाँ दोस्तों अंतर आपको अंदर से क्या मिलेगा, तो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले दोनों गाड़ियों का गेट ओपन कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर के बारे में, जो है बुडमो। बुडमो एक मोबाइल एप्लीकेशन के साथ साथ एक वेबसाइट भी है, जहां पर जाकर आप किसी भी गाड़ी का कोई भी स्पेयर पार्ट वहां से मंगवा सकते हैं, आपके घर पे होम डिलीवरी उसकी हो जाएगी। अगर वह स्पेयर पार्ट आपकी गाड़ी में फिट नहीं होता है तो आप उसको रिटर्न कर सकते हैं दस दिनों के अंदर अंदर। साथ के साथ इस मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का और वेबसाइट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको क्या करना है, मोबाइल एप्लीकेशन या वेबसाइट पर जाकर आपको सिर्फ अपनी गाड़ी का जो मेक है वो सेलेक्ट करना है, ईयर सेलेक्ट करना है और बस आप परचेजिंग जो है शुरू कर सकते हैं। तो देर किस बात की, किसी भी स्पेयर पार्ट को ऑर्डर करने के लिए आप मोबाइल पर जाकर अपना ऑर्डर करें और साथ के साथ डाउनलोड कहाँ से करें, डाउनलोड करें इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से।
तभी आपको दिखाएंगे हम अंदर से दोनों गाड़ियों में अंतर क्या है। तो भाई सबसे पहले तो आप देखोगे यहाँ पर फोर बाई फोर का जो लीवर था वो यहाँ से हटा दिया गया और यहाँ पर एक स्टैंड दे दिया जहाँ पे आप अपना फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। तो ये आ चुका है अंतर। सबसे बड़ा अंतर तो भाई यही हो गया गाड़ी के अंदर फिलहाल जो आपको फोर बाई टू के अंदर मिलेगा, क्योंकि यहाँ से फोर बाई फोर वाला लीवर जो है वो हटा दिया है। वहीं बात कर लेते हैं फोर बाई फोर की, तो आप देखो यहाँ पे फोर बाई फोर का लीवर जो है दिया गया है, जिसकी वजह से फोर बाई फोर ये गाड़ी जनरेट करती है और चारों टायरों में पावर आती है और आप किसी भी एक्सट्रीम कंडीशन में इस गाड़ी को बेहिचक होकर ले जा सकते हैं, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं उस एक्सट्रीम कंडीशन से निकाल लेगी। तो भाई ये अंतर आता है। तो इतना अंतर और इतनी बड़ी कीमत कहीं ना कहीं थोड़ा सा अनजस्टिफाई करता है कि भैया अगर आपको four by four, four by two लेना तो थोड़ा सा प्राइस कम कर देते, इतना नहीं रखना चाहिए था। चलो ये तो हो चुका एक अंतर। मैं आपको दिखाता हूँ आगे की तरफ से भी और क्या अंतर है। फिलहाल एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, यहाँ गाड़ी के अंदर कुछ बदलाव हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको बटन दे दिया गया है जिससे आपके गाड़ी के चारों दरवाजे लॉक और अनलॉक हो जाते हैं। फिलहाल दोनों गाड़ियों के अंदर ही अपडेट आ चुका है। वहीं अब इस गाड़ी को हिल होल्ड कंट्रोल भी दे दिया गया है, जो कि पहले नहीं दिया गया था। तो भाई हिल होल्ड कंट्रोल आपको मैनुअल के अंदर भी मिल जाएगा, जो सिर्फ पहले ऑटोमेटिक में होता था। तो ये अंतर दोनों गाड़ियों में आ चुका है, चाहे आप फोर बाई फोर लो चाहे आप फोर बाई टू लो। तो ये हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कुछ और अंतर के बारे में जो इस गाड़ी के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे, आप अलग से पहचान सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आपको फोर बाई फोर की बैजिंग मिल जाती है, तो इसके थ्रू आप बता सकते हैं कि ये गाड़ी जो है फोर बाई फोर है। दूर से ही पता लगती है कि फोर बाई फोर आ रही है, क्योंकि यहाँ पे बैजिंग मिलती है। वहीं दूसरी तरफ आप फोर बाई टू पर जाएंगे तो यहाँ पर जो बैजिंग थी वो फोर बाई फोर वाली वो हटा दी गई है। वैसे आप टोर मारने के लिए बाहर से एक्स्ट्रा लगवा सकते हैं उसको, लेकिन कहीं ना कहीं आपको तो पता ही है ना कि गाड़ी पे फोर बाई फोर नहीं है, फोर बाई टू है। तो ये अंतर हो चुका भैया दोनों गाड़ी में। टायर साइज दोनों का सेम है, बाकी कुछ भी अंतर इस गाड़ी के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगी। पीछे का रिम भी चेंज है, सब कुछ सेम है यार, लाइट वाइट सब कुछ, मतलब आप कोई देख के बता ही नहीं सकता है इस गाड़ी को कि भैया फोर बाई फोर है कि फोर बाई टू है। बस गाड़ी के अंदर क्या अंदर आपको मिल जाएगा, देखो यहाँ पर नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपको इसके अंदर जो एक्सल है वो नहीं दिया गया है। तो ये सबसे बड़ा अंतर है। देखो आपको एक्सल नहीं दिखाई दे रहा होगा इस गाड़ी के अंदर। अगर वहीं हम दूसरी गाड़ी के अंदर जाते हैं फोर बाई फोर के अंदर, तो वहाँ पे आपको कुछ डिफरेंट चीज़ मिलेगी। वो क्या मिलता है, वो मिलता है आपको गाड़ी के अंदर एक्सल। आप देख सकते हैं वो रहा एक्सल, जिसकी वजह से फोर बाई फोर फ्रंट जो है वो फ्रंट वाले टायर में भी पावर देती है। तो ये तीसरा सबसे बड़ा मेजर अंतर है कि जो जिसके थ्रू आप गाड़ी को पहचान सकते हैं भी फोर बाई फोर है कि फोर बाई टू है। अदरवाइज तो वैसे देखने के अंदर कुछ भी फ़र्क नहीं है, बस माइलेज में भी और फ़र्क पड़ा है, क्योंकि 1.5 कहीं ना कहीं 18 का माइलेज देती है, वहीं फोर बाई फोर जो है वो 15 से ऊपर का माइलेज किसी भी सूरत में निकालती ही नहीं है। तो ये अंतर दोनों गाड़ियों के अंदर जो सबसे मेजर अंतर है। वैसे आप कहना चाहो तो भैया कुछ भी अंतर निकालो, लेकिन यहाँ पे पहचान नहीं पाओगे क्योंकि दोनों गाड़ी बिल्कुल ही सेम बना दिया भाई, बिल्कुल ही सेम है। लेकिन जहाँ बात करोगे प्राइस की, ओहो हो, दोनों गाड़ियों के ऑन रोड प्राइस में कम से कम चार लाख पचास हजार से ऊपर का डिफरेंस क्रिएट होता है। तो भाई ये अंतर हो जाता है दोनों गाड़ियों के अंदर। अगर आपको कौन सा लेनी है कौन सी नहीं लेनी है वो तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से देख सकते हो, लेकिन इस गाड़ी के अंदर आपको मैक्सिमम चीज़ों को कवर कर दी गई है, जैसे प्राइस कवर कर दिया, गाड़ी के अंदर क्या क्या बदलाव है वो कवर कर दिए। तो भाई अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो भाई don't forget to subscribe, वो तो कर ही लेना।
साथ में महिंद्रा का नाम आपको इस वीडियो के अंदर मिल ही रहा है, तो कहीं ना कहीं भैया आप Thar के नाम पे एक सब्सक्रिप्शन तो आपकी तरफ से मिल ही जाएगा। फिलहाल मुझे दोनों ही गाड़ियां कैपेबल हैं, ऐसी बात नहीं कि फोर बाई टू के अंदर कोई कमी है, बिल्कुल भी नहीं है। फोर बाई टू भी उतनी पावर जनरेट करती है, पर कहीं ना कहीं एक्सट्रीम कंडीशंस में ले जाने के लिए फोर बाई फोर हमेशा रिकमेंडेड होती है। फिलहाल ये जानकारियाँ आपको जो मैंने दी हैं वो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें अपने सभी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। नहीं आई है तो भी भाई एक लाइक कर देना, क्योंकि मेहनत तो करी गई है वीडियो के अंदर। बहुत बहुत धन्यवाद।